हलो स्प्रेंट बेल केम बैक टू माई यूटू चैनल योर शोनू तो दोस्तो आज हमारे साथ दाने सर हैं इन होने गेट द्वरवाइस और गेट द्वरतेश क्वालिफाई के हैं तथा इसके साथ साथ एक अच्छे टीचर भी है पॉल टेकनिक सेमेश्टर के बच्चों को तैयरी करवाते हैं और इसके साथ साथ एसे सी जई हो तथा अधर अस्टेट एई जई हो चाहे कमपटेटिव एकजाम हो टेकनिकल से रिलेटेड उन सभी बच्चों को तैयरी करवाते हैं अपने यूटूब चैनल पे जिनका नाम है डैड स्टर तो चलिए इनसे बात करते हैं सर फॉस्ट अफॉल आपको हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है थैंक्यू सुनू थैंक्यू वर्यमाच सर आप अपने बारे में तायेगा हमारी एस्पिरेंट्स को मेरा नाम दभी रनवर्दानिश है हम बीटेक सिविल इंजिनिंग से करके फिर एम टेक स्टक्चर इंजिनिंग में कम्प्लीट किये थे 2017 में उसके बात से हम गवर्मेंट पॉलिटेकनिक के शंगज में पढ़ा रहे हैं आप जानते हैं और अभी तक वहां कंटीनिव पढ़ा ही रहे हैं फुल टाइम में और साथ में पार्ट टाइम में आप 2020 में जब कोविड आया था तो अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किय में कि हम यूट्यूब पे आने का डिजन लिए थे और धीर धीरे स्टार्ट किये बहुत सारे सब्जेक्स हम यूट्यूब पर पढ़ाए वे हैं जो आप लोग देखते हैं उसके बाद अब हम एक सीरियस एक अटेम्ट लिए हैं प्रोफेशनल अटेम्ट इसको कह सकते हैं क्योंकि प्रैक्टिकल थोड़ा सा अगर उसको देखते हुए कि जो भी हम लोग अपनी जैसे कंपनी हम सेट अप किये कुछ दिन पहले भी हम उसका अनौंस किये थे यूट्यूब पे डैट सर को हम एक यूट्यूब चैनल से एक माइक्रो कंपनी बना दिये अब उसको तारगेट क्या था तो टारगेट यही था कि जो भी स्टूडेंट में जर से आफ लाइन जो नहीं पर पा रहे हैं बहुत सबसे घ्राइब करते तो उसमें हम लोगों को एक होप एक तर से कह सकते हैं आसा मिला कि हम लोग लोग को सूर्ज वैसा नहीं बनना है कि हम लोग कोर्स बेच रहे हम से कोर्स ले लिजे तो लगा कि यह चोटा-चोटा अटेम्ट ले करके कुछ किया जा सकता है तो मेरा हमेशा से जो हम आपको अभी इंटर्व्यू में भी यही बता है कि कभी भी एक्जाम के लिए पढ़ाई मत करो हमेशा पढ़ो तो सीविल इंजिनियरिंग को पढ़ आपको बात करने की जिस भी आप डिपाटमेंट में है सब्जेक्ट वास पढ़ते चले जब सारा सब्जेक्ट आने लग जाएगा उसके चार फोर्म बढ़ें अलग अलग बहुत सब्सक्ट पोन किया था कि पिए अर्व और conceptual उसकी पढ़ाई कर जाए है तो यह चीज को ध्यान में रखते हुए हम एक कोशिश लिए कि हम कभी भी कोई एक्जाम के लिए कोशिश करेंगे कि कभी ना पढ़ाएं हम हमेशा पढ़ाएंगे हम हमेशा से सिविल इंजिनियर है हम हमेशा से सिविल इंजिनियर इंग ही पढ़ाएंगे तो हम अभी अपने जैसे इसको कंपनी बना दियें डैट सर को तो मेरा वेबसाइट है www.datser.com बहुत सिंपल सा वेबसाइट है तो हम इसमें क्या किया है कि अब हम सब्जेक्ट वाइस कोर्स लांच कर रहें एक सब्जेक्ट मामली से प्राइस में जो भी अफॉर्डबल हो पाएगा वह बहुत सारे पड़के एक्साम निकाल सकते हैं तो हम क्यों कहीं दस हजार उक्रे यह या 5000 तो हम 300-300 करके चार सब्जेक्ट ले देते हैं तो मेरा काम हो जाएगा लेकिन ऐसा इंडिया में अभी तक बड़े लेवल पर कहीं नहीं चल रहा है कि एक सब्रेक्ट लीजी और वह आपको साउ मेसेज आया था कि वह पढ़ना चाहता है लेगिन वह जौब कर रहा है अब वह जौब कर रहा है कि उसकी मजबूरी है तो यह सब को ध्यान में रखते हैं हम एक एक सब्जेक्ट वाइस कोर्स लाँज करने का डिजर लिया है तो उसको पूरा पैकेज लेना पड़ता है है पैकेज लिए वह हैं मगर सैटिसफाइड इसलिए नहीं क्योंकि उसका कोई एक पाटिकुलर टीचन का टोन पसंद नहीं आता है या पढ़ाने का तरीका नहीं पसंद आता है वह जो नोट्स लिखा रहे हैं वह नोट्स लिखाते चले जा रहे हैं समझ में नहीं आ रहा है या college going student ही है उनके college में चार्ट subject की बढ़ाए बहुत अच्छी हो रही है एक subject में वीक हैं तो उसका solution हम बनने के लिए सोचे कि हम बन जाते हैं ठीक है financially बहुत ज़्यादा beneficial नहीं है यह चीज़ लेकिन क्या है ना कि at least एक effort है कि हमको बहुत ज़्यादा नहीं है कि कुछ ब बहुत जाता नहीं होता है क्योंकि वह एक शॉट में जैसे एक गंटे में सवा गंटे में गंटे का वीडियो बन जाता है तो पहले स्टार्टिंग में बहुत एडिट वगएरा लगता था तो यह सारा time management करने में इसलिए धीर करके अभी full flash हम नहीं लांच किये तो अभी ह यूटूब चैनल है डैट सर का उस पे अभी वीडियो नहीं आ रहे हम स्टार्ट किये थे बीच में मैराथन डालना हम तीन सब्जेट का मैराथन डाल चुके हैं अब हम जैसे यह हाईवे और रिकॉर्डिंग करके थोड़ा फ्री होंगे तो हमको हार्डली दो दिन की requirement होत लगते हैं सर से तो आपको इनके चैनल यूटू चैनल में सर एगा यहां से आप जाकर चेक आट कर सकते हैं और आप subscribe कर सकते हैं अगर आप paid पर subject लेना चाहते हैं तो आपको website मिल जाइगा website का लिक में description में में मेंसंद कर दूंगा तो कैसा लगा ये overall interview अगर अच्छा बार आये होंगे तो चैनल को सब्सक्राब कर वेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा तो आज के लिए इतना ही अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद